36 गड़ सरकार गोधन नया योजना शुरू करने जा रही है हरेली तेवहार से शुरू होने वाले इस योजना के तहट सरकार गोबर खरीदेगी लेकिन 36 गड़ में कुछ यूवाओं ने विरुजगारी से इस योजना को जोडते हुए अनोखा विरोध दर्ज कराया है सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे इस वीडियो में कुछ यूवा गोबर खटा कर फिर उसे बेचकर अपनी विरुजगारी दूर करने की बात क्या रहे है ये यूवा 36 गड़ में सिक्षक भरती परिक्षा और सव इस्पेक्टर भरती की रुकी हुई प्रक्रिया को लेकर इस तरह से सोशल मीडिया पर अपना विरोध दर्ज करवा रहे है अब एक दिन पहले ही 36 गड़ के मंतरी टी एस सिंगदिव ने भी ट्वीट कर लिखा था कि वो प्रदेश के सवी बिरुजगार, सिक्षा कर्मियो, विद्या मितान और दूसरे यूवाओं की पीड़ा से बेहत दुखी और शर्मिन्ना है सरकारी भड़तियों का इंतिजार कर रहे यूवाओं का वीडियो सामने आने के बाद, बीजेपी और कॉंग्रिस में जुबानी जंग तेज हो गई है बीजेपी ने कॉंग्रेस सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि प्रदेश के युवाओं में हताशा चरम सीमा को लांग चुकी है और इनके परिवार संकट में है खुद स्वासमंतरी का कहना है कि मैं शर्मिन्दा हूँ आखिर कब तक सरकार इन युवाओं के सब्र का इमतिहान लेगी और कितने युवाओं के जलने का इंतिजार करेगी वहीं कॉंग्रेस का कहना है कि कुछ लोग सोचल मीडिया का दुर्पयों कर रहे हैं इसके साथ ही कॉंग्रेस ने युजना को बहतर बताते हुए उसके लाव भी गिनाए हैं तो ये वीडियो सोचल मीडिया पर युवाओं के दौरा डाला गया था गोवर हिकर्टा करते हुए ये युवा नजर आ रहे हैं और एक तरह से विरूत कर रहे हैं ये लोग रोज सरकार से गोवार लगाते हैं और अपने हालातों के बारे में बताते हैं कि ये लोग बहुत दुखी हैं पूर्वा मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंग जी ने भी चिठी लिखी सरकार को नेता पुदिपक्स कोशिक जी ने भी लिखी और स्वास्त मंत्री टीएस बाबा जी को भी ये कहना पड़ा कि मैं शर्मिंदा हूं तो आखिर अब कब तक सरकार इन युवाओं के सब्र का इंतिहान लेगी और कितने लोगों के जलने का इंतजार करें सोशल मीडिया का दूट्रोप करके हाँ से पैहास करने के लिए कुछ लोग भले ही इसका दूट्रोप करेंगी सरकार गोबर खरी देली गोबर एद ऐसी महत्वकून वस्तु है जिसके मात्यम से सरकार जामिर अश्वेवस्ता को रोटेट करने जा रही है वह गोबर जो भी तक आपके हास्ट्र का प्रसंद बना करता था वह गोबर आज आप समकी हम समकी आत्मिर परधा का बाख साधन बनने जा रहा है